हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ एक और नई डिज़ाइन का doormat और इसे बनाने के लिए मैंने दो कलर की वूल ली है। आप इसको पुरानी साड़ी और चुन्नी से भी बना सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और देखिए यहाँ से हमने एक एक कली इसको बना के कंप्लीट किया है। चार कली में ये कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए यहाँ पे सोलह फंदे हमने ले लिए हैं। आप पेयर के हिसाब से फंदे ले लें। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ दूनी सोलह। अब फर्स्ट रो इसकी उल्टी जाएगी इधर से ऐसे। अब हम इसे दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बुनते जाएंगे। ये देखिए इसको बिगनर्स भी इजीली बना सकते हैं। ये बहुत ही सिंपल है और बहुत ही जल्दी बनने वाला है। तो यहाँ से हमने ये फर्स्ट रो कंप्लीट कर ली। अब देखिए पलट लेंगे, सेकंड रो भी उल्टी जाएगी। इसको उतार लिया, यहाँ से वूल अपने तरफ करके इधर से भी हम इसे उल्टा ही बुनते जाएंगे ऐसे। ये देखिए दूसरी रो यहाँ पे कंप्लीट होती है। अब तीसरी रो सीधे साइड, इसको हमने उतार लिया, वूल अपने तरफ किया, यहाँ से हम तीसरी रो उल्टा ही बुनेंगे। ये देखिए यहाँ पे देखिए अब ये दो गांठ स्टिच आ गई हैं। अब हम इधर से चौथी रो पे उल्टे तरफ से कलर को चेंज कर लेंगे। ये आपको उल्टे साइड ही करना है। तो यहाँ से हमने देखिए ये पिंक कलर ऐड कर लिया ऐसे। आप चाहें तो यहाँ पे नॉट भी लगा सकती हैं। ये देखिए अब हम चार चार रो बनाते हुए इसको आगे बुनेंगे। ग्रीन हमने यहीं छोड़ दिया और पिंक कलर को लगा लिया। अब इसको हम थोड़ा सा आगे तक ले जाएंगे ताकि यहाँ से ये लूज ना पड़े ऐसे। अभी इसी तरीके से आपको बनाना है। ये देखिए अब इधर से हम वापस उल्टा बुनेंगे।
ये देखिए लास्ट तक हमने इसको बना लिया। अब यहाँ से वापस हम इसको उतारेंगे, वूल अपने तरफ करके, इधर से फिर से हम इसे उल्टा ही बुनेंगे ऐसे। ये देखिए अब इस वाले फंदे को हम इधर से उतार लेंगे ऐसे, और वूल अपने तरफ कर लेंगे, इधर से हम उल्टा बना लेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये दो रो पिंक कलर की भी इस रो में आ गई हैं, चार रो हमने कंप्लीट की तो दो गांठ स्टिच आ गई हैं सीधे तरफ। ये देखिए अब देखिए हम फिर से ग्रीन कलर लगा लेंगे उल्टे तरफ से और इसी तरीके से हम ये सात डिजाइन डाल लेंगे, तीन पिंक की और चार ग्रीन की। फिर हम आपको दिखाएंगे, सिंपल आपको बुनना है उल्टे तरफ से। देखिए ऐसे फिर से हम ये ग्रीन कलर लगा लेंगे और यहाँ से अब चार चार रो बनाते हुए हम यहाँ पे ये सात डिजाइन डाल लेते हैं। दो हमने डाल ली हैं, पांच और डाल के फिर दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ पे हमने सात डिजाइन डाल ली हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात। अगर आपने फंदे ज़्यादा डाले हैं तो आप ये बढ़ा लें। ये स्क्वायर में बनाना है आपको, जितना आपका ऐसे होना चाहिए उतना ही देखिए ऐसे होना चाहिए। जितनी लंबाई आपने यहाँ पे चौड़ाई रखी है उतनी लंबाई आप बढ़ा के इसको स्क्वायर में बना लें, चौकोर ये बना लें। अब देखिए यहाँ से हम वापस पिंक कलर लगाएंगे और यहाँ से अब हम डिजाइन डाल लेंगे। यहाँ पे दूसरी डिजाइन डाल रहे हैं हम, तो सारे फंदे हम पिंक कलर से बुन लेंगे। ये देखिए इस तरह से ऐसे ये बना लिया। अब देखिए यहाँ से हम दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रह फंदे बुनेंगे और हम यहीं से पलट लेंगे। एक एक फंदा छोड़ते हुए अब हम इसको बनाएंगे दोनों तरफ से ऐसे। देखिए उल्टी रो पूरा उल्टा ही बुनेंगे, दोनों तरफ से ऐसे ही बुनते हुए जाएंगे।
ये देखिए, और लास्ट वाला फंदा जो है उसको आपको एक तरफ से बुनना है और एक तरफ से उतारना है। इधर से हमने देखिए बुन लिया और सीधे तरफ से हम इसको उतार लेंगे, वूल अपने तरफ करके। अब यहाँ से दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, चौदह फंदे बुने, एक फिर से छोड़ दिया, यहीं से पलट लिया। अब देखिए इसी तरीके से एक एक फंदा छोड़ते हुए हम लास्ट के दो फंदे तक इसको बनाएंगे। एक एक छोड़ना है आपको हर सिलाई में, दो सिलाई में दो फंदे छूट गए हैं, तो हम इतना करके फिर दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ से हमने एक एक फंदा छोड़ते हुए लास्ट के दो फंदे तक इसको बना लिया है। तो यहाँ पे ये कली कंप्लीट हो गई। अब देखिए हम इस फंदे को उतारेंगे, वूल अपने तरफ करेंगे। अब ये सारे फंदे इस रो में हम बना लेंगे यहाँ से। ये देखिए अब मेरे पास फिर से सोलह फंदे हो जाएंगे ऐसे, इस तरह से। अब देखिए एक कली ये बन के कंप्लीट हो गई। इसी को आपको रिपीट करते जाना है। अब हम यहाँ से ग्रीन कलर की वूल से बनाएंगे दूसरी कली, फिर तीसरी हम पिंक वाले से बनाएंगे। ये देखिए यहाँ से हमने ये ऐड कर लिया ग्रीन कलर और यहाँ से पूरा उल्टा बुनते हुए जाएंगे। ये देखिए इस तरह से। अब हम यहाँ से पलट लेंगे। अब देखिए यहाँ से हम इसको उतारेंगे। ये दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। पंद्रह फंदे बुने, एक बिना बुने छोड़ दिया। यहीं से हम फिर से पलट लेंगे। अब देखिए एक एक फंदा छोड़ते हुए हम लास्ट के दो फंदे तक इसको भी छोड़ेंगे। उसके बाद हम सारे फंदे बना लेंगे जैसे हमने इस रो में बनाए। फिर हम उल्टे तरफ से पिंक कलर लगा लेंगे। तो यहाँ पे टोटल तीन कली बन के कंप्लीट हो जाएंगी। एक हमने बना ली, दूसरी स्टार्ट कर दी। इसके बाद इसे कंप्लीट करने के बाद एक और हम ये पिंक कलर से बनाएंगे, फिर दिखाएंगे आपको। ये देखिए यहाँ पे तीन कली हमने बना के कंप्लीट कर ली हैं। पहले हमने पिंक बनाई, फिर ग्रीन, फिर पिंक। तो यहाँ पे देखिए हमने सारे फंदे छोड़ के इधर से एक रो कंप्लीट कर ली, सारे फंदे फिर से इस तरह से बुन लिए। अब उल्टे तरफ से हम सारे फंदे बंद कर देंगे, दो का एक करते हुए ऐसे।
इस तरह से हम सारे फंदे बंद कर लेते हैं। ये देखिए हमने इसके चार पीस बनाए हैं, सेम तरीके से बनाए हैं। और अब देखिए हम इसकी सिलाई करेंगे। तो देखिए एक हमने ऐसे रखा और इसका ये वाला ऐसे रखेंगे यहाँ पे पिंक वाला, और ये वाला ऐसे सीधा, और देखिए ये वाला ऐसे। तो इस तरह से आपको ये देखिए आप देख सकते हैं इस तरह से आपका आ जाएगा। तो हम यहाँ से देखिए इस जगह से सिलाई स्टार्ट करेंगे और सेम तरीके से सारे पार्ट्स सिलने हैं, यहाँ से लेके ऐसे जाएंगे यहाँ तक। और आप चाहें तो यहाँ से इसको यहाँ से ऐसे स्टार्ट कर सकते हैं या वापस यहीं से ऐसे। तो देखिए हम इसको यहाँ से सिलते हुए जाएंगे ऐसे। तो इसको हमने ऐसे पलट लिया देखिए इस वाली कली से, और ये वाली कली यहाँ पे रख के ऐसे सिलेंगे पहले। ये आपको ऐसे मिलाते हुए सिलना है। तो देखिए ये बराबर यहाँ तक ऐसे आ रहा है। यहाँ पे आपको एक बार पक्का कर देना है ताकि यहाँ से ये जब धागा आप इधर करें तो ऐसे ना हो। देखिए ये आ गया। अब ये वाला पार्ट ऐसे आ जाएगा तो हम इसको यहाँ से फोल्ड करके ऐसे यहीं से पकड़ लेंगे। देखिए ये वाला पार्ट ऐसे, या आप जैसे सिलना चाहें सिलना आपको ऐसे ही है। देखिए बस मिलाते हुए सिलते जाना है, सिंपल है बिल्कुल। ये देखिए यहाँ पे पक्का कर दें। अगर आप यहाँ से कट कर रहे हैं तो तो आपको ये करना ही है। ये देखिए ऐसे सिलके ये देखिए आ गया। अब देखिए आप चाहें तो यहाँ से बूल लगा सकते हैं या फिर यहाँ से यहाँ तक ला सकते हैं। ऐसे ही सभी पार्ट हम जोड़ लेंगे। देखिए यहाँ से ये बूल है तो यहाँ से आप सिल के यहाँ तक एंड कर दें, उसके बाद ये आप यहाँ से स्टार्ट करके वापस इसको सिल लें। तो इस तरह से सिल के कंप्लीट हो जाएगा।